दोस्तों, अगर आप रेलवे और NTPC के एग्जाम्स में बैठने वाले हैं तो यह वीडियो आपके लिए सबसे बेहतर और उम्दा होने वाली है। इस वीडियो में हमने ऐसे क्वेश्चन साइंस के लिए हैं जो बिल्कुल हूबहू एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। पहला क्वेश्चन हम बिना रुके स्टार्ट करेंगे। अपना स्कोर देखना है, लगभग हम 20 से 21 प्रश्न करेंगे और आपको क्राइटेरिया पता चल जाएगा कि हमारे एग्जाम में कैसे प्रश्न आते हैं। पहला क्वेश्चन है, ऑन्कोलॉजी किससे संबंधित है? तो दोस्तों याद रखिएगा, जब हम ऑर्निथोलॉजी पूछते हैं तो पक्षी का अध्ययन होता है, जब हम ऑन्कोलॉजी पूछते हैं तो हम कैंसर का अध्ययन मारते हैं। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा वो बी ऑप्शन के साथ जाएगा। एक मिट्टी के अध्ययन को हम क्या कहते हैं? मिट्टी के अध्ययन को हम कहते हैं पेडालॉजी कहते हैं। भारत में मिट्टी अनुसंधान केंद्र ने मिट्टियों को 8 भागों में बांटा है। हर तरीके का क्वेश्चन हम करवाएंगे, जितना यहां पर क्वेश्चन से निकलने की कोशिश करेगा उतना हम निकालने की कोशिश करेंगे। क्वेश्चन नंबर सेकंड, देखिए दोस्तों, हम पूरा 2020 का करंट अफेयर करा रहे हैं जनवरी से दिसंबर तक, तो इसलिए हर बच्चा यहां पर पूरे साल का करंट अफेयर देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ। क्वेश्चन नंबर सेकंड, परमाणु विखंडन प्रतिक्रिया के दौरान उत्पन्न ऊर्जा का प्रयोग किया जाता है ईंधन बनाने में, बिजली बनाने में, ताप पैदा करने में या फिर नन ऑफ these. इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा बिजली बनाने में, यानी ऑप्शन नंबर हम बी को मारेंगे। एक परमाणु विखंडन होता है, एक परमाणु संलयन होता है। जब एक टुकड़ा टूटकर अनेक भागों में विभाजित होता है तो उसको हम कहते हैं विखंडन। सब्सक्राइब करने के लिए धन्यवाद। हर बहन, हर भाई, हर गृहिणी का इस बार सिलेक्शन चाहिए। करंट अफेयर पूरे साल का आपको मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट, इसलिए सभी बच्चे सब्सक्राइब कर लें। इनमें से कौन से गैसेस का प्रसरण का एक उदाहरण है? मतलब गैसों के प्रसरण का उदाहरण बताना है। खाने की सुगंध, अगरबत्ती की खुशबू, इत्र की महक या फिर आल एवं। प्रसरण का मतलब होता है कि अगर हम कह सकते हैं कि गैसेस बहुत तेजी से फैलती हैं, अगर आप उसका रियलाइज कर पाओ अपनी नाक के द्वारा या फिर आप किसी अन्य के द्वारा, तो हम कह सकते हैं कि भाई ऑल एबव हो जाएगा, बहुत तेजी से होता है। क्वेश्चन नंबर 5, निम्नलिखित में से किसमें अधिक ताप है? अधिक ताप का मतलब क्या है? क्वेश्चन ये भी पूछ लेता है कि अगर यहां पर लिखा होता कि ऐसा कौन सा ऑप्शन सबसे सटीक है जिससे हमें तेजी से हम जल सकते हैं, मतलब किसका जलना बहुत खतरनाक होता है। अगर आप बर्फ से जलोगे तो क्या खतरनाक होगा? बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि बर्फ से आदमी जलता थोड़ी ना है। आग से भी अगर ज्यादा देखा जाए तो भाप से जलता है। तो याद रखिएगा, उबलता पानी अगर डाल दिया जाए तो थोड़ा सा कम होगा, लेकिन अगर भाप स्ट्रीम अगर आपको लग जाए तो वो एक ऐसा झुलसाव होता है जो बहुत ही दिनों तक रहता है। इसलिए सबसे ज्यादा ताप जो होता है वो स्ट्रीम का होता है, भाप का होता है। सेकेंड ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा, थर्ड आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, इनमें से कौन सी महामारी और स्थानिक यानी एपिडेमिक एंड इंडेमिक दोनों प्रकार की बीमारियां हैं? महामारी की बात कर रहा है तो महामारी कौन सी है? तो याद रखिएगा दोस्तों, बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन आया है, यह ऑप्शन नंबर जाएगा बी के साथ। यह आपका टाइफाइड हुआ, हैजा हुआ और पोलियो हुआ। ये पोलियो और खसरा आपके कैसे हैं? ये हैं आपके वायरस डिजीज। सुनिएगा ध्यान से, यह आपके दोनों रोग कैसे हैं? वायरस से होते हैं, यानी आपके क्या है, आपके दोस्तों हमेशा जो है आपके वायरस से होते हैं, विषाणु से होते हैं। वायरस के अध्ययन को हम कहते हैं वायरोलॉजी। इसकी खोज करी है इवोन विस्की ने। इसके अलावा टाइफाइड और हैजा की बात करें तो दोस्तों यह आपके बैक्टीरिया से होते हैं और ये जल जनित रोग भी हैं। इनकी खोज करी है ल्यूवेन हॉक ने, यानी बैक्टीरिया की खोज करी है ल्यूवेन हॉक ने। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा बी के साथ। न्यूमिस्मेटिक किसके अध्ययन से संबंधित है? तो न्यूमिस्मेटिक जो है आपके सिक्कों, संख्याओं, टिकटों और अंतरिक्ष। जब भी हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर चला जाएगा हमारा सिक्कों के साथ। सिक्कों के अध्ययन की बात करें तो हमारा जो राइट आंसर जाएगा वो चला जाएगा आपका ऑप्शन नंबर, हाँ जी, सिक्कों से। अगला क्वेश्चन है यूजेनिक्स किसके अध्ययन से संबंधित है? तो दोस्तों यहाँ पर आपके पास ऑप्शंस हैं चार कि भाई यूजेनिक्स क्या होता है, कौन सा अध्ययन कर, करा जाता है इसके अंतर्गत। मानव जाति के विभिन्न नस्ल देखी जाती है, पौधों की अनुवांशिकता जिसको हम हेरिडिटी कहते हैं, यूरोपीय क्षेत्रों के लोग होते हैं उनका अध्ययन किया जाता है क्या इसमें यूजेनिक्स में, या फिर अनुवांशिक घटकों में फेरबदल के कारण मनुष्य में हुए परिवर्तन। मतलब क्या है, जो हमारे पूर्वजों के द्वारा जो हमारे अंदर परिवर्तन आए हैं, शरीर में हमारे परिवर्तन आए, हमारी लंबाई, हमारा कद, हमारा आंखों का रंग, तो यूजेनिक्स में यही होता है दोस्तों। इसलिए राइट आंसर जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी के साथ। और क्वेश्चन नंबर दोस्तों नाइन्थ आपके स्क्रीन पर ये रहा, आर्निथोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है, मतलब स्टडी हम किस में करते हैं, स्टडी हम जो है किसके अबाउट करते हैं ऑर्निथोलॉजी में। हमने सबसे पहला क्वेश्चन आपको बताया था कि भाई ऑन्कोलॉजी में आप करते हैं कैंसर का अध्ययन, ऐसे ही ऑर्निथोलॉजी में हम यहाँ पर करते हैं आपके पक्षियों का अध्ययन, यानी हमारा आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। पौधों के अध्ययन की बात करें तो हमें आपको कमेंट करना है कि भाई पौधों के अध्ययन को क्या कहते हैं, साथ ही साथ हड्डियों के अध्ययन को हम कहते हैं ऑस्टियोलॉजी कहते हैं। क्या ऑस्टियोलॉजी कहते हैं? तो फिलहाल इस क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा डी के साथ। क्वेश्चन नंबर टेन, दूध का घनत्व मापने के लिए किस उपकरण का अपन प्रयोग करते हैं? लैक्टोमीटर, हाइड्रोमीटर, बैरोमीटर या हाइग्रोमीटर। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा वो चला जाएगा दूध के घनत्व को लिए हम लैक्टोमीटर का यूज करते हैं, जबकि हम हाइड्रोमीटर हम वाटर से संबंधित है, बैरोमीटर हमारा वायुदाब मापने के लिए है, यानी आपका वायुदाब को मापने के लिए हम बैरोमीटर का यूज करते हैं। हाइग्रोमीटर की बात करते हैं तो बार बार एग्जाम में आता है कि आर्द्रता को मापने के लिए हम क्या यूज करते हैं, तो आर्द्रता को मापने के लिए हाइग्रोमीटर। फिलहाल ऑप्शन नंबर जाएगा ए के साथ। बिजली का प्रतिरोध मापने के लिए हम किस उपकरण का प्रयोग करते हैं? मेरे पास ऑप्शंस हैं चार स्क्रीन पर, ओम मीटर, इलेक्ट्रोमीटर, गैल्वेनोमीटर या फिर स्पेक्ट्रोमीटर। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा वो किसके साथ जाएगा जल्दी से बताएंगे। जो बच्चे ऑप्शन नंबर सी लगाएंगे हम कहना चाहेंगे जी हाँ बहुत बढ़िया। तो यहाँ पर जो सी बता रहे हैं बिल्कुल गलत है। ऑप्शन नंबर जाएगा हमारा के पास, ऑप्शन नंबर जाएगा ए के साथ, हमारा राइट आंसर जाएगा ए हो जाएगा, ओम मीटर हो जाएगा, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, एक स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप कितना होता है? जब हम कहते हैं कि भाई आपका ब्लड प्रेशर रो लो हो जाता है या फिर हाई होता है, हाई बीपी लो बीपी, तो हमारा कितना होना चाहिए? हम कहते हैं अगर 90 से हमारा कम हो जाता है तो हम कहते हैं हमारा लो बीपी हो जाता है, ठीक है ना। अगर हम कहते हैं 120 से हमारा ज़्यादा हो जाता है तो हम कहते हैं हाई ब्लड प्रेशर यानी हाई बीपी हो जाता है। तो हमारा रहना कितना चाहिए? 90 से 120 होना चाहिए। तो मैं कह सकता हूं कि ऐसा कोई ऑप्शन है यहां पर नहीं है। तो हम ये देखेंगे कि भैया अगर हम देखते हैं कि सिंपल सी बात है कि 120 और 80 की बात करें, यही किताबी ज्ञान और यही आपको याद कर लेना है कि 120 और 80 यही हमारा मानक है, ना कि आपको 90 ऑप्शन में मिलेगा। बहुत सारी किताबें 90 और 120 को मानती हैं, लेकिन क्या है ना, रियलिटी क्या है, वो 120 और 80 ही आपको मानना है। क्लियर? बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, आप याद रखिएगा दोस्तों, एक आपका होता है रक्तदाब, उसको मापने के लिए हम क्या कहते हैं, स्फिग्नोमैनोमीटर, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर तेरह, रक्त में ग्लूकोज की मात्रा नियंत्रित रहता है, ऐसा कारण क्या है? रक्त में ग्लूकोज की मात्रा को नियंत्रित रहता है, इसका कारण क्या है? सोमेस्टोस्टेनिन के कारण, ग्लूकागन के कारण, गैस्ट्रिन के कारण या फिर इंसुलिन के कारण। तो याद रखना है कि हमारा एक टर्म यूज हुआ है ब्लड। पहले क्वेश्चन कर लेते हैं, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा बच्चे ऑप्शन नंबर डी के साथ चला जाएगा, यानी तेरह का क्या हो जाएगा, तेरह का हो जाएगा डी। ब्लड एक टर्म यूज हुआ है यानी रक्त। रक्त में कौन सी धातु होती है सबसे ज्यादा? एफी होती है, फेरस होती है। और रक्त की बात करें तो दोस्तों याद रखिएगा इसका पीएच होता है 7.4 होता है, यानी क्षारीय होता है। रक्त के अध्ययन को कहते हैं हिमेटोलॉजी। क्वेश्चन नंबर चौदह, किस अभिक्रिया द्वारा पौधे में ऑक्सीजन बाहरी वातावरण में बाहरी वातावरण से कोशिकाओं में पहुंचता है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा वो किसके साथ जाएगा, वह जाएगा बच्चे ऑप्शन नंबर बी मार रहे हैं, तो बिल्कुल आंसर सही है, विसरण के द्वारा पौधों में ऑक्सीजन बाहरी वातावरण से कोशिकाओं में पहुंचता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, मनुष्य की खोपड़ी में अस्थियों की कुल संख्या कितनी होती है? मनुष्य की खोपड़ी में कुल अस्थियों की संख्या कितनी होती है? जवाब दीजिएगा, आठ, तीस, बत्तीस या फिर अड़तीस। तो ऐसे क्वेश्चन का जो आंसर जाएगा वो किसके साथ जाएगा? अस्थियों की जो संख्या होती है वो आठ होती है। टोटल नंबर आप जो है बोन होती है मनुष्य के शरीर में दो सौ छह होती हैं। और कान में दोस्तों हड्डियां पूछ से पूछ ले अगर आपसे तो कान में हड्डियां होती हैं छह, क्योंकि तीन इधर तीन इधर। कौन कौन सी? इनकस, मेलियस और स्टेपीज इधर होती हैं, और इधर भी इनकस, मेलियस और स्टेपीज होती हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, खाना बनाने के लिए हर पौधे निम्नलिखित में से किसका प्रयोग करते हैं? Carbon dioxide, sunlight, water, all above. जवाब दीजिएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो यहां पर अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर जाएगा डी के साथ, क्योंकि अगर ये सभी चीजें होंगी तभी हमारा क्या होगा, पौधों में यहां पर खाना बनाने के लिए हरे पौधों को यहां पर प्रयोग करना ही पड़ेगा, क्योंकि पौधे अपना खाना स्वयं बनाते हैं, ठीक है ना, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, रक्त में लाल रंग किसके कारण होता है? जो ब्लड होता है उसमें रेड कलर होता है, वो उसका रीजन क्या है? उसका रीजन दोस्तों प्लाज्मा, हीमोग्लोबिन, आरबीसी या फिर डब्ल्यूबीसी। तो आंसर क्या जाएगा? आंसर चला जाएगा आपका ऑप्शन नंबर आरबीसी हो जाएगा। क्या गलत बात भाई, सिंपल सी बात है, रेड ब्लड कार्पल्स हो जाएगा, इसका जीवन काल होता है 120 दिन। डब्ल्यूबीसी की बात करें, डब्ल्यूबीसी में हम कहते हैं कि भाई डब्ल्यूबीसी का तीन से चार दिन होता है जीवन काल, लेकिन लाल रक्त कणिकाओं की बात नहीं कर रहा है यहाँ पर, लाल रंग की बात कर रहा है। तो लाल रंग तो हीमोग्लोबिन की वजह से होता है। आप सभी जानते हो कि हीमोग्लोबिन की वजह से यहाँ पर लाल रंग होता है, और पत्तियों में दोस्तों यमजी पाया जाता है, और पत्तियों का जो हरा रंग होता है वो क्लोरोफिल की वजह से होता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, अमरवेल, अमल अमरवेल की बात करें तो ये कैसा उदाहरण है? अमरवेल यहाँ पर किस तरीके का एग्जाम्पल है? स्वपोषी है अमरवेल, परजीवी है, मृत पोषित है या फिर होस्ट है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा वो किसके साथ जाएगा? वो चला जाएगा हमारा स्वपोषित। बच्चे कितने मार रहे हैं तो हमारा जो राइट आंसर जाएगा स्वपोषी, आप जितने भी मार रहे हैं नीचे आंसर में आप टाइप कर रहे हो गलत है, परजीवी हो जाएगा। इस क्वेश्चन का right answer option number B के साथ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 19, डेलवर्जिया जाति निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? डेलवर्जिया जाति काजू है, कॉफी है, चाय है, शीशम है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा वो किसके साथ जाएगा? डेलवर्जिया जाति निम्नलिखित में से संबंधित है दोस्तों, वो है शीशम के पेड़ से। शीशम हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। सबसे ज्यादा अगर काफी होती है वो कर्नाटक में होती है, सबसे ज्यादा चाय होती है आसाम में होती है, सबसे ज्यादा काजू होता है वो होता है केरला में। फिलहाल इस क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा डी के साथ। क्वेश्चन नंबर 20, मनुष्य में एफ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्तन द्वारा सामान्यतः कौन सा अंग प्रभावित होता है? मतलब कह रहा है, मैं आपको सिंपल वे में बताना चाहता हूं कि अगर मनुष्य में फूड पॉइजनिंग हो जाती है, मनुष्य में, मनुष्य के शरीर में अगर कोई भी विषैला पदार्थ खाने के माध्यम से चला जाता है, या फिर आप कहते हो ना एसिडिटी बन गई है, उन सभी चीज़ों से या सब्जियों में कोई मेडिसिन ऐसी होती ना, हम लोग सब्जियां मेडिसिन से उगाते हैं, दवा दवाओं से उगाई जाती हैं खेतों में, तो वो कहीं ना कहीं कभी-कभी सब्जियां में नुकसान कर जाती हैं। तो याद रखिएगा उन सभी को बचाने के लिए एक शरीर में पार्ट होता है जिसका नाम है यकृत। यकृत को हम कहते हैं लीवर कहते हैं, और लीवर को हम कहते हैं जिगर भी कहा जाता है। याद रखिए दोस्तों कि लीवर एक ऐसा पार्ट है जहां पर विटामिन ए भी संचित होता है। क्वेश्चन में पूछा जाता है कि विटामिन ए कहां पर संचित होता है, मात्र आपका यकृत में संचित होता है। क्वेश्चन में एक और बात पूछी जाती है कि ये बताओ कि जब आपको पीलिया या जॉन्डिस होता है तो आपको ये बताओ कि कौन सा शरीर का अंग क्षतिग्रस्त होता है, डैमेज होता है, तो वो आपका यकृत ही है। लास्ट क्वेश्चन है, जापानी इंसेफ्लाइटिस की बात करें तो कारण क्या है? जीवाणु है। जापानी इंसेफ्लाइटिस की बात करें तो दोस्तों ये बहुत ही बार जो है बहुत ज़्यादा रोग फैला था और यह एक आपका मस्तिष्क ज्वर कहलाता है। सभी स्टूडेंट का हम बताना चाहेंगे, जितने भी बच्चे यहाँ पर एनटीपीसी और ग्रुप डी के हैं तो उन सभी को बताना चाहेंगे कि आपको पूरे जनवरी से लेकर दिसंबर तक का पूरा करंट अफेयर यहाँ पर पूरा फ्री में प्रोवाइड हो रहा है। क्लासेस शाम को करंट अफेयर के चार बजे होती हैं। करंट अफेयर की क्लास चार बजे होती है, तो इसलिए याद रखना है कि पूरा जनवरी से दिसंबर तक का करंट अफेयर छोटे छोटे वॉन्ड में हम खत्म कर रहे हैं, इसलिए सब्सक्राइब करना बहुत इंपॉर्टेंट है। जापानी इंसेफ्लाइटिस की बात करें तो बच्चे ऑप्शन नंबर चला जाएगा बी के साथ, यानी हमारा जो राइट आंसर जाएगा बी के साथ। कैसा लगा ये क्लास? 21 क्वेश्चन में क्या आपके 10 से या 15 के ऊपर क्वेश्चन सही हैं? हमें कमेंट करें। अगर आपका स्कोर 15 जो है, है और 15 प्लस है तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपका स्कोर 10 से 14 के बीच में है तो थोड़ा सा कहीं ना कहीं मेहनत करने की जरूरत है। वंदे मातरम दोस्तों, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, आदाब, सत श्री अकाल, जय महाकाल, इंकलाब जिंदाबाद। लव यू गाइस, बहुत बढ़िया, इंकलाब जिंदाबाद। ऐसे ही आप मुस्कुराते रहिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें। नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में कुछ लिंक मिल जाएंगे, उनसे आप रिवीजन भी कर सकते हो। वंदे मातरम।